असलाम अलेकूं मैं शायदा शेक नेवी सेलिब्रेशन के लिए हम लोग गंडी पर गए वेते तो मैं आपको आज वो शूट करके बताने जा रहे हूं देखे यह एलिकॉप्टर काफी अलिकॉप्टर थे और यह जो छोटे छोटे आपको छोटे फासले पर दिखाई दे रहे यह नेवी की जहाजे जो समंदर में है यह आपको बहुत छोटे दिखाई दे रहे हैं लेकिन जब आप करीब जाओगे तो यह काफी बड़े हैं हमारे नेवी के सिपाईयों ने यहाँ पर बहुत से कर्टब दिखाए यहाँ पर देखो यह दो एलिकॉप्टर है उसमें लड़ाई के भी थे और इतनी उनकी स्पीड दी के पूछो ही मत और एक एक कर्टब बता रहे थे के पूछो ही मत यहाँ पर लोग जो हैं बैठे वे हैं क्यूंकि हम लोग मालवन से 20-25 मिनट का फासला चल कर तै कर कर आया उतना ही आगे था अब और चलना मुश्किल था क्यूंकि उसमग रिक्षा सब बन था दुकाने बन थी पूरा मालवन बन था रिक्षा अगर चालू रही थी तो हम लोग रिक्षा से वहां तक पहुंच सकते थे इसलिए हमें बाकी तो वहां का कुछ देखने ने मिला लेकिन मैं यहां से आपको शुट करके जो बैठी इन लोगों के पीछे हमाया मेरे शुट करके बाता रही हूं तो यहां पर देखो यहां पर समंदर में जो भी उन्होंने छोड़ा तो उसकी जो नक्षी है देखो नक्षी कितने अच्छी आई वी है तरह की डिजाइन है आप बोलेंगे तो भी चलेंगा और थोड़रे फासले पर उनकी जहास थे यहां पर देखो यह जहास कितना तेज जा रहा है इसकी स्पीड देखो कितनी है और बहुत से इसे हलिकॉप्टर वगेरा ने अपने नेवी के लोगों ने अपने करता बताए हम लोग यही पर बैठे वे इनके पीछे और बसिस भ से बहुत कड़क बंदोबस था यहां पर मेरे खायर से यहां पर 15 दिन पहले से इनकी तैयारी शुरूती हर तरफ सजावट साफ सफाई क्या पूछो ही मत यह स्रिफ मैंने तो बचपन से यहां पर कभी यह होते वे नहीं देखा मैंने पहली बार ही देखा देखो लोग यह यहां पर बैटे वे बहुत गरश था बहुत गर्दी थी यहां पर देखो यह एलिकॉप्टर जा रहा है उसकी स्पीड देखो कितनी है यह पहली बार ही हुआ यहाँ पर क्योंकि बंबई वगेरा में पूना में तो होता ही था लेकिन यह यहाँ पर celebration पहली बार किया गया सब रेट पर बैट है यहाँ पर देखो यह लड़ाई के तीन जो है यह एलिकॉप्टर है कितनी इनकी speed है देखो यहाँ पर बस पर भी लोग बैटे वे याँ देख रहे है तो मेरा यह वीडियो आपको जरूर पसन आया होगा अपने दोस्तों में शेर करें लाइक करें अगर आप चाइनल पर नहीं हैं तो प्लीज प्लीज इसे सब्सक्राइब करना न भूले देखिये यहाँ पर यह जो मदर देखकर बच्चे इतने खूश हो रहे थे कि पूछो ही मत तो आपको यह वीडियो कैसा लगा आप जरूर बताईए फिर से एक बार बोरिये मेरे इस चाइनल पर अगर आप आएं नए हैं तो इसे सब्सक्राइब जरूर करें देखिए जहाँ थोड़े फासले परे शुक्रिया थैंक यू